Hello दोस्तों, welcome to Ahmed research academy. आप लोग का स्वागत है। आ, हम ये आज का टॉपिक है top ten rivers of India, Hindi में नदियाँ, दस नदियाँ जो इंडिया में है और उसके स्टेट्स का है। टॉप टेन रिवर्स समझे, बाय लेंथ के हिसाब से बताते हैं। आपको स्क्रीन पे पीछे दिख रहा होगा, सिविलाइजेशन अलोंग रिवर्स इंग्लिश में बोलते हैं। तो रिवर्स के बारे में पूरा आपको समुद्र नदियाँ के बारे में हम लोग बताएंगे। फूड फ्रॉम वाटर, ट्रांसपोर्टेशन, उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी, ये सब uh, नदियों से होता है। इलेक्ट्रिसिटी uh, बताया ना, जैसा कि करंट जनरेट होता है इलेक्ट्रिसिटी, तो ये भी। और फार्मिंग, एग्रीकल्चर बोलते हैं, एग्रीकल्चर भी किससे, अपने नदियों से होता है। जैसा क्या बोलते हैं, forty nine percent of workforce, वो तो यहाँ से पचास परसेंट फीसद काम आदमी को ही होता है। इरिगेशन बोलते हैं, इरिगेशन भी इसमें ही होता है, बोले तो नदियों से ही बनता है, झाड़ों को नदियों से ही पानी मिलता है। उसके बाद चलिए अभी चलते हैं, सबसे दसवां नंबर पे है ता, तापरी रिवर, सात सौ चौबीस किलोमीटर है वो। ये ऑर्गेनाइज कहाँ से स्टार्ट होता है, बैतूल से स्टार्ट होता है, अरेबियन सी को एंड होता है। इसको स्टेट्स को से मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड गुजरात, ये तीन स्टेट मिलते हैं तापी रिवर को। सात सौ चौबीस किलोमीटर है ये, या स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा स्टेट्स के साथ। उसके बाद है ब्रह्मपुत्रा, सात सौ पच्चीस किलोमीटर है ये। ये कहाँ से, लेक मानसरोवर बोलते हैं, ये इसका स्टार्ट होता है। उसके बाद ये एंड का होता है बे ऑफ बंगाल, आपको स्क्रीन पे क्लियर दिख रहा होगा। ये है ना प्लेसेस बेनिफिटेड, तो कहाँ किस जगह को बेनिफिट होता है, नॉर्थन ईस्ट स्टेट को बेनिफिट होता है ये। हाँ, स्क्रीन में आपको क्लियर बता रहा हूँ, स्क्रीन पे जो दिख रहा है आपको पीछे। आप देखिए आठवां रिवर है कावेरी, ये आठ सौ पाँच किलोमीटर है। ये hills of Coorg and Karnataka से स्टार्ट होता है और ये एंड कहाँ होता है, बे ऑफ बंगाल से। इसमें दो स्टेट कनेक्ट होते हैं, प्लेस ऑफ बेनिफिटेड, वो तो दो स्टेट को बेनिफिट होता है, फायदा होता है, कर्नाटका एंड तमिलनाडु, ये दोनों स्टेट को फायदा होता है। अब उसके बाद है महानदी, ये आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर, आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर है ये। आ, और ये कहाँ से, अंटारियो पार्टी को बोल के जगह से स्टार्ट होता है और ये एंड कहाँ होता है, बे ऑफ बंगाल में।
उसके बाद ये places benefit Chhattisgarh and Orissa को ये जगह से फायदा होता है, ये, न, ये महानदी को, महानदी से। अब उसके बाद है छठा नंबर इंदस, एक हजार एक सौ चौदह किलोमीटर है बड़ा लंबाई में। ऑरिजिनेटेड फ्रॉम तिब्बत कैलाश रेंज से स्टार्ट होता है। उसके बाद ये एंड होता है अरेबियन सी से। ये किस लोग को, किस स्टेट को फायदा होता है? इंडिया टू कंट्रीज को फायदा होता है, जैसा कि इंडिया और पाकिस्तान को इंडस से फायदा होता है, दोनों मुल्क को इससे फायदा होता है ये नदी से, नदियों से। छठा नंबर है ये। हाँ, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा ये कैसा स्टेट, ये ब्लू कलर में रेड कलर में दिखता होगा। अब उसके बाद फिर है पांचवा नर्म नर्मदा। नर्मदा आप लोग सुने ही होंगे, तेरह सौ बारह किलोमीटर है। कितना? तेरह सौ बारह किलोमीटर। ये कहाँ से स्टार्ट होता है? अंटाकिया हिल से, मध्य प्रदेश से स्टार्ट होता है। ये एंड कहाँ होता है? अरेबियन सी से। उसके बाद इससे किसको, किस किस स्टेट को बेनिफिट होता है? मध्य प्रदेश को बेनिफिट होता है, उसके बाद गुजरात को बेनिफिट होता है। अब उसके बाद यमुना है, तेरह सौ सत्तर किलोमीटर है ये। ये गढ़वाल यमुना टी बोल के जग वहां से स्टार्ट होता है, एंड बे ऑफ बंगाल से खत्म होता है। Places Uttarakhand, Himachal Pradesh, Haryana, Delhi and Uttar Pradesh, ये पूरे जो स्टेट्स है मैं अभी बताया, आपको साइड में दिख रहा होगा, इन लोग को बेनिफिट होता है, दिल्ली को भी बेनिफिट होता है। अब है तीसरा कृष्णा, चौदह सौ किलोमीटर। कितने? चौदह सौ किलोमीटर। ये कहाँ से? नियर महाल महाबलेश्वर इन महाराष्ट्र जगह के वहां से स्टार्ट होता है, एंड बे ऑफ बंगाल से खत्म होता है। और ये बेनिफिट किसको होता है? महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, चार स्टेट्स को फायदा होता है इससे। उसके बाद चलिए गोदावरी। गोदावरी आप लोग बहुत सुने होंगे। ये गोदावरी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, करीब पंद्रह सौ किलोमीटर। ये नासिक हिल से स्टार्ट होता है और बे ऑफ बंगाल में खत्म होता है। कहाँ? बे ऑफ बंगाल में। इसको देखिए, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, ये जो स्टेट्स हैं चौदह सौ किलोमीटर बोले तो ये स्टेट्स को फायदा होता है, पूरा लिंक रहता है। आपको क्लियर में दिख रहा होगा गोदावरी के बारे में। अब चलते हैं सबसे बड़ा आ, सबसे बड़ा रिवर गंगा। गंगा आप सुनते होंगे ये, और स्टार्ट होता है, गंगोत्री से स्टार्ट होता है। ये एंड कहाँ होता है? बे ऑफ बंगाल में एंड हो जाता है। इसके प्लेसेस कहाँ कहाँ बेनिफिट होते हैं? जैसा कि उत्तर प्रदेश, उत्तर उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, ये स्टेट्स को बेनिफिट होता है। ये गंगा रिवर है। तो आप लोग को दिख रहा होगा। तो यही है अपने दस नदियाँ जिससे इंडिया में है। और अगर आप लोग ये आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और आपको और नेक्स्ट टॉपिक्स हम लोग नए नए वीडियोस से आएंगे, आपको ऐसी इंफॉर्मेशन बताएंगे जहां से आपको बहुत सारा नॉलेज हो और आप भी नॉलेज वाले बने, हम भी आपको सिखाने वाले बने। तो यही हम सिखाने का, इंडिया आगे बढ़ेगा, इंडिया पढ़ेगा तो बढ़ेगा, यही हमारा मकसद। तो आप लोग जुड़िए, कमेंट्स करिए, आप लोग हमको बताइए। Subscribe to our channel. Thank you for watching the channel.